भारत में भगवान शिव के अनेक ऐसे मंदिर हैं जिनके बारे में जानकर श्रद्धालु खुद भी हैरान रह जाते हैं। सावन महीने के दौरान भगवान शिव की विशेष अनुकंपा प्राप्त करने के लिए भक्त पूरी श्रद्धा के साथ पूजा करते हैं और कहते हैं कि इस महीने में शिव जी का रुद्राभिषेक करने से भक्तों को मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है और इसीलिए सावन के इस पवित्र महीने में शिव भक्त बड़ी संख्या में भगवान भोलेनाथ का रुद्राभिषेक करते हैं और कुछ श्रद्धालु पूरे सावन में हर दिन शिवलिंग का जलाभिषेक भी करते हैं। लेकिन अगर कोई आपसे कहे कि भोलेनाथ एक मंदिर में पूरे बारह महीने जलमग्न रहते हैं तो शायद ही आप यकीन करें, लेकिन ये सच है। मध्य प्रदेश के देवास के चापड़ा में एक ऐसा अनूठा मंदिर है जिसमें भगवान शिव बारह महीने जलमग्न रहते हैं। भोले के भक्त पानी के अंदर से ही उनकी आराधना करते हैं। तो आइए जानते हैं इस अनोखे मंदिर की अनोखी कहानी। इस मंदिर का नाम चंद्रकेश्वर मंदिर है और ये इंदौर से करीब पैंसठ किलोमीटर दूर इंदौर बैतूल राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है। ये मंदिर सतपुड़ा की पहाड़ियों और घने जंगल से चारों ओर से घिरा हुआ है। प्राकृतिक सुंदरता से सराबोर इस मंदिर में हमेशा भक्तों की भीड़ रहती है और धार्मिक मान्यता है कि मंदिर में स्थापित शिवलिंग करीब तीन हजार साल पुराना है। यहाँ पर मुख्य मंदिर के साथ राम दरबार और हनुमान जी का भी मंदिर है। हालांकि मंदिर की स्थापना से जुड़ी एक पौराणिक कथा के अनुसार औषधि रूपी च्यवनप्राश को विकसित करने वाले च्यवन ऋषि ने इस चंदकेश्वर मंदिर की स्थापना की थी और स्वयं माता नर्मदा यहाँ प्रकट हुई थी और इस तीर्थ और इस तीर्थ स्थली का उल्लेख भागवत पुराण में भी मिलता है। मंदिर के समीप ही चंद्रकेश्वर नदी बहती है और मंदिर के पास ही एक झरना भी है जिसमें कि स्नान कर लोग भगवान शिव की पूजा अर्चना करते हैं और साथ ही यहाँ पर चार गुफाएं भी हैं। इनके बारे में बताया जाता है कि ये करीब 500 साल पुरानी है और मुख्य मंदिर से लगा घना वटवृक्ष है और पास से ही चंद्रकेश्वर नदी गुजरती है जो कि आगे जाकर चंद्रकेश्वर डैम बांध से मिल जाती है। मान्यता है कि च्यवन ऋषि के आवाहन पर ही माँ नर्मदा गुप्त रूप से प्रकट हुई थी और शिवलिंग का प्रथम अभिषेक किया था और तभी से यहाँ एक वटवृक्ष से जलधारा निकलती है जिससे कि शिवलिंग जलमग्न रहता है। और ऐसा कहा जाता है कि च्यवन ऋषि ने इस भूमि पर तप किया था और उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर स्वयं माँ नर्मदा ने प्रकट होकर दर्शन दिए थे। और साथ ही माँ नर्मदा ने ये भी कहा था कि मैं आपकी तपस्या से प्रसन्न होकर मैं इस मंदिर में प्रकट हो रही हूँ।
वहीं भगवान शिव के पवित्र महीने सावन महीने में यहाँ विशेष पूजा अर्चना की जाती है और सावन में भगवान शिव का रुद्राभिषेक भी किया जाता है। तो साल भर यहाँ पर दर्शनार्थी आते रहते हैं, लेकिन खास तौर पर सावन में श्रद्धालुओं की संख्या जम जम कर बढ़ जाती। सावन के दिनों में दूर दूर से लोग यहाँ आकर नर्मदा कुंड में स्नान कर जलमग्न शिवलिंग के दर्शन करते हैं और च्यवन ऋषि के बाद यहाँ उनके नाम पर एक कुंड भी बना हुआ है और कहते हैं कि इस कुंड में स्नान करने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है।